दोस्तिया सलमान की टाइगर 3 की खबरे इन दिनों जोरों पर है और जिसके जाएक तरब बता जा रहा है कि सलमान की टाइगर 3 की तियारी शुरू हो गई है और या टाइगर 3 को इस बार अलियाब बाद जफर नहीं बलकि मनिश शर्मा डाइरेक्ट करेंगे या जिसकी सोर्सेस के मताबिक बताया जा रहा है कि टाइगर स्रीस की तीसरी फिल्म को मनिश शर्मा डाइरेक्ट करेंगे और उसमें जाए या सराज फिल्म की 50 एनिवर्सरी में या पर टाइगर 3 के एनॉस्मेंट हमें सुनने को मिल सकती है और वहीं जैसा कि या दूसरी तरह मनिश शर्मा इस फिल्म को डाइरेक्ट करते दिख सकते है उसमें तो या टाइगर स्री के साथ हमें काफी बड़ा सप्राइज मिलेगा क्योंकि हैं जैसके मनीश शर्मा एक्शन फिल्म को डायरक्ट नहीं करते हैं और उसमें बताया भी जह रहा है कि आदित्तiler चोपडा क्यों है कि हमनीश शर्मा फिल्म को डायरेक्ट करे ताकि हम फिल्म एक नया टच्च मिले हलके हस्तों यह फैंस तो ही चाहते थे कि अलियाबाद जफर ही यह अपर टाइगर सीरीज की तीसरी फिल्म को भी डायरेक्ट करें लेकिन जिसे कि यह फिलाल तो हमें सुनने को मिल रहा है कि मनिश शर्मा यह टाइगर सीरी को डायरेक्ट कर सकते है और जैसा कि यह तो हमें देखने को मिली रहा है कि यह आलियाबा जफर जो कि अपने आने होले पोर्जेक्ट के साथ काफी ज़्यदा बीजी है और समय आलियाबा जफर लगे वे हैं अपने एक सूपर हीरो यूनिवर्स को किरियाट करने में तो समय आउमिद है कि मनिश शर्मा टाइगर 3 को डाइरेक्ट कर सकते हैं और समय एक्ठर टाइगर को कबिर खाने डाइरेक्ट किया था और वही टाइगर जिंदाए को डाइरेक्ट किया था अलियाबा जफर ने और समय आप टाइगर 3 को यह आप डाइरेक्ट कर सकते हैं मनिश शर्मा साथ यह और बॉलीवूट सर्योडी लेटेस्ट प्रेट के लिए चेनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेयर कमेंड जरूर करें